हाय एवरीवन, इस पवित्र और पावन सावन के महीने में यदि आप अपनी कोई भी इच्छा को पूरी करना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि महादेव का हमेशा ही आशीर्वाद आपके साथ में रहे, यदि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप शारीरिक और मानसिक तौर से भी टूट चुके हैं, आपको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है कि अब आपको क्या करना चाहिए, कोई आपको राह दिखाने वाला नहीं है, चारों तरफ से आपको परेशानियों ने घेर लिया है, तो यदि आपके साथ भी ये सारी समस्याएं हैं, आप बीमारी से ग्रसित हैं, आपके पास में पैसों की कमी है, आपके ज़िंदगी में खुशियां नहीं हैं, नेगेटिविटी है, तो आज से अभी से आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज से अभी से आप ये सोच लीजिए कि आपकी ये जो सारी जो परेशानियां हैं अब ये रहने वाली नहीं है। इस सावन आपकी ज़िंदगी में खुशियों की बौछार होगी। शंकर भगवान का, महादेव का एक चमत्कारी मंत्र आपके ज़िंदगी में भी चमत्कार करके रख देगा। मैं इसके पहले भी आपको बता चुकी हूँ, बोल चुकी हूँ कि यदि आप किसी मंत्र का जाप करते हैं तो आप पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ में कीजिए तो आपको उसका रिजल्ट बहुत ही शानदार मिलेगा। यदि आपके मन में विश्वास है कि आपको हर वो चीज़ मिलेगी जो आप चाहते हैं, शिव आपकी हर इच्छा पूरी करेंगे, तो फिर आपकी इच्छा, आपकी खुशियाँ, आपकी मनोकामना आपको ज़रूर पूरी होते हुए मिल जाएगी। जहाँ विश्वास होता है चमत्कार भी वहीं होता है। आप शंकर भगवान पर विश्वास बनाकर रखिए, आपका विश्वास आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। अब जान लेते हैं कि ये चमत्कारी, पावरफुल, अमेजिंग और सभी इच्छाओं को पूरी करने वाला मंत्र कौन सा है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपको इस मंत्र का रोज जाप करना है। 108 टाइम आप अपने रूटीन में शामिल कर लीजिए कि श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना ही है। आप इसे इस तरह से भी कर सकते हैं, पूरे सावन भर आप ब्रह्ममुहूर्त में उठ जाइए और ब्रह्ममुहूर्त में उठकर आप 108 टाइम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कीजिए। उसके बाद आप शिव जी से मीन्स महादेव से प्रार्थना कीजिए कि आपकी ज़िंदगी में अभी तक जो भी कुछ आपने दिया है, जो भी अब आपकी ज़िंदगी में कुछ तो ऐसा होगा ना जिससे आप खुश हैं, आपके पास रहने के लिए घर है, खाने के लिए दो टाइम का आपके पास में भोजन है और ऐसी बहुत सारी खुशियां हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपके पास में हैं और दुनिया के पास में नहीं है। तो उन सारी चीज़ों के लिए आप महादेव को ग्रैटिट्यूड शो कीजिए, आभार कीजिए कि आपके कारण मेरी ज़िंदगी में ये है। और फिर आप अपनी परेशानियां रखकर आप ये भी बोलिए कि मैं जानती हूँ या मैं जानता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में अब खुशियाँ आने वाली है।
आप मेरी हर इच्छा को पूरी करने वाले हैं। मैं जानती हूँ, इतना विश्वास रखिए कि भगवान आपकी हर इच्छा पूरी कर ही दे। आपका विश्वास आपको हर वो चीज़ दिलाएगा जो आप चाहते हैं। तो इस तरह से आप ब्रह्ममुहूर्त में 108 टाइम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कीजिए और उसके बाद आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी ज़िंदगी में चमत्कारी रूप से बदलाव आने लगेंगे। और यदि आपके पास में समय है, समय है कि बात ही नहीं है, इतना समय तो सभी को रहता है कि आप एक लोटा जल लेकर शिवलिंग पर अर्पित अर्पित करें। आपको नियम बना लीजिए कि सुबह या फिर शाम आप शिव मंदिर में जाकर भगवान को जल अर्पण करें। ये भी आपकी ज़िंदगी में खुशियों का को आकर्षित करेगा। आपका विश्वास जितना ऊंचा रहेगा, आपका विश्वास जितना बड़ा रहेगा, आपका विश्वास जितना मजबूत रहेगा, उतने ही जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। आप इस मंत्र को ज़रूर चैंट कीजिए। यदि आप इसे चैंट नहीं करते, यदि आप इसे सुनना चाहते हैं तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र के चैंटिंग का जो वीडियो का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसे सुन सकते हैं। सुनते हुए आप अपनी इच्छाओं को विजुअलाइज कीजिए, सोचिए कि शिव भगवान की कृपा आपके ऊपर है, उनसे निकला हुआ एक डिवाइन पावर, एक दिव्य पावर, एक डिवाइन लाइट आपके तरफ बढ़ रहा है और आपके शरीर में समाहित हो रहा है, आपके अंदर ऊर्जा आ रही है और ऐसा करने से आपके अंदर पॉजिटिविटी का संचार होगा, आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी बढ़ेगी, आप हाई वाइब्रेशंस पर रहने लगेंगे। आप एक बार विश्वास से चैंट करके देखिए, आपकी ज़िंदगी की सारी परेशानियां, दुख, बीमारी, उलझने, नकारात्मकता सब कुछ चला जाएगा और आपकी ज़िंदगी को खूबसूरत बना देगा ये मंत्र। ऐसा नहीं है कि आपकी ज़िंदगी में समस्याएं नहीं आएगी, समस्या आएंगी तो आपका उसको समाधान मिलेगा, आपको समस्याओं से लड़ने की क्षमता मिलेगी और आपके अंदर जो आपका जो आत्मविश्वास है वो हमेशा ही बढ़ा हुआ रहेगा। आप इस मंत्र को ज़रूर से चैंट कीजिए और उसके बाद जो आपके ज़िंदगी में जो बदलाव आएंगे, जो आपके ज़िंदगी में परिवर्तन आएंगे, जो खुशियाँ आकर्षित करेंगे, वो मेरे साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुझे खुशी होगी आप अपनी इच्छाओं को पूरी कर पाएंगे तो। और भी इसी तरह के मंत्रास, Law Of Attraction के Amazing Technique, spiritual remedies, self love, angel numbers, universe messages देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।